नमस्कार दोस्तों, स्वागत है एक बार फिर से आप सभी का इस वीडियो में। आज का ये वीडियो काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट और नॉलेजेबल होने वाला है क्योंकि यूपी एडेड स्कूलों के लिए लिपिक की भर्ती आ चुकी है और इस भर्ती में आवेदन करने के लिए आपके पास क्या-क्या योग्यता होनी चाहिए, पेट होना चाहिए अथवा नहीं होना चाहिए, फॉर्म को अप्लाई कैसे करना है, साथ में और कौन-कौन सी योग्यता आपके पास होनी चाहिए, सब कुछ आपको इस वीडियो में बताने वाले हैं। और साथ में अगर आप नए हैं, वीडियो को पहली बार वॉच कर रहे हैं, साथ में अगर आपने वीडियो को लाइक और सब्सक्राइब नहीं किया है तो फटाफट इसको कर दीजिए। तो फ्रेंड्स चलिए आगे बढ़ते हैं और आपको कंप्लीट इन्फॉर्मेशन प्रोवाइड करते हैं UP Aided School Lipik भर्ती के बारे में। तो दोस्तों जिस भी विद्यालय के लिए यहाँ पर वैकेंसी जारी की गई है उन सभी में एक विज्ञप्ति जरूर जारी की गई होगी और उसमें एक इन्फॉर्मेशन दी गई होगी, तो वो इन्फॉर्मेशन मैं आपके सामने यहाँ पर प्रस्तुत करने वाला हूँ। जी हाँ दोस्तों, मैं यहाँ पर वाराणसी का एक स्कूल है निवेदिता शिक्षा सदन बालिका इंटर कॉलेज। तो यहाँ पर अगर लिपिक की भर्ती खाली है और यहाँ पर पोस्ट है तो इसके लिए यहाँ पर जो नोटिफिकेशन है इसको देख लेते हैं। इसमें लिखा है कि निवेदिता शिक्षा सदन बालिका इंटर कॉलेज तुलसीपुर वाराणसी में लिपिक के रिक्त पद पर नियुक्ति हेतु आवेदन पत्र आमंत्रित किए जाते हैं। पूर्ण आवेदन पत्र समक्ष शैक्षिक एवं प्रशिक्षण योग्यता संबंधित प्रमाण पत्रों की स्वप्रमाणित छायाप्रति सहित विद्यालय प्रबंधक को 27/10/2022 तक पंजीकृत डाक द्वारा अवश्य पहुंचा दिया जाए, यानी कि इतने डेट तक आपको पहुंचा देना है। साथ में आवेदन पत्र की छायाप्रति जिला विद्यालय निरीक्षक को ईमेल आईडी पर आपको भेज देना है। ये जैसे ईमेल आईडी है यहाँ पर, तो सभी स्कूलों के लिए अलग-अलग यहाँ पर जो यहाँ पर बात करें विद्यालय प्रशिक्षक और निरीक्षक जो है वो बनाए गए हैं, ठीक है। तो आप अपने पास के जहाँ पर भी अप्लाई करना चाहते हैं उस इंटर कॉलेज में जाएंगे और वहाँ पर आपको पता करना है कि यहाँ पर जो लिपिक की भर्ती है कि नहीं है, ठीक है। तो उसके लिए आपको वहाँ पर जाना होगा और नहीं तो आप इसको नेट पर भी चेक कर सकते हैं, इसकी official website U P M S P dot G O V dot in पर जाके तो वहाँ से चेक कर सकते हैं। और प्रत्येक विद्यालय में सिर्फ एक ही पद रिक्त है, जैसा कि इसमें बताया जा रहा है। पद लिपिक होगा। वेतन बात करें तो बावन सौ से लेकर बीस हज़ार प्लस रहेगा, जबकि इसमें योग्यता की बात करें तो योग्यता में आपको यहाँ पर ट्रिपल सी रखना है। साथ में कम से कम योग्यता आपकी टेन प्लस टू होनी चाहिए, अधिकतम आपकी कितनी भी हो सकती है। एज लिमिट आपकी होनी चाहिए अट्ठारह और कम से कम अट्ठारह रखी गई है, जबकि अधिकतम आपकी चालीस वर्ष की एज होनी चाहिए। यहाँ पर जैसे जिन लोगों के पास ट्रिपल सी का सर्टिफिकेट नहीं है तो वो कंप्यूटर का अन्य कोई सर्टिफिकेट को भी यूज़ कर सकते हैं। और सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ यहाँ पर ध्यान रखना है कि अंग्रेजी में कम से कम आपको 25 से 30 शब्द प्रति मिनट की टंकन गति होनी चाहिए, जबकि हिंदी में आपका प्रति मिनट 30 शब्द होने चाहिए। आवेदन का शुल्क बात करें तो यहाँ पर जनरल और ओबीसी के लिए सात सौ पचास रुपये रखा गया है, जबकि ई डब्ल्यू एस कैटेगरी और साथ में S C S T category के लिए पाँच सौ रुपये का यहाँ पर रखा गया है। ठीक है, तो ये सारी डिटेल फिल करने के बाद आप इसको फिल कर देंगे और आप आसानी से अपने नज़दीकी जो इंटर कॉलेज है वहाँ पे जाके इसकी कंप्लीट इन्फॉर्मेशन प्रोवाइड कर सकते हैं। अब फ्रेंड्स, जैसे आपके पास पूरी इन्फॉर्मेशन आ गई है तो आप फॉर्म को कैसे फिल करना है उसकी जानकारी भी आपको बताते हैं। सबसे पहले इस प्रकार का प्रारूप आपके सामने देखने को मिल जाता है। इस फॉर्म को आप ऑफिशियल वेबसाइट UPMSP पर जाके डाउनलोड कर सकते हैं। अब फ्रेंड्स, यहाँ पर जो फॉर्म है इसमें आपको भरना है सबसे पहले आवेदिता जो संस्था है उसका नाम, मतलब जिस भी कॉलेज के लिए आप अप्लाई कर रहे हैं तो उस कॉलेज का नाम आपको सबमिट करना है यहाँ पर। उसके बाद अभ्यर्थी का नाम यहाँ पर डालना है, उसके पिता या फिर पति का नाम सबमिट कर देना है, माता का नाम सबमिट कर देना है और उसकी डेट ऑफ बर्थ को यहाँ पर सर्टिफिकेट एंटर करना है। उसके बाद यहाँ पर आपको लिंक मेल फीमेल चूज़ कर लेना है। उसके बाद उसकी कैटेगरी को आप यहाँ पर सेलेक्ट करेंगे और साथ में उसके बाद आपको कम आर्थिक रूप से कमज़ोर वर्ग यदि हैं यानी कि ई डब्ल्यू एस से रिलेटेड है तो उसको यहाँ पर सबमिट करेंगे। विवाहित हैं अथवा नहीं है तो उसकी भी डिटेल आपको यहाँ पर सबमिट करनी होती है। उसके बाद आपको यहाँ पर आगे बढ़ना कि अगर आप उत्तर प्रदेश के निवासी हैं तो यहाँ पर टिक करेंगे। जनपद गृह का नाम यानी कि किस जनपद में आप रहते हैं उसकी डिटेल आपको यहाँ पर सबमिट करनी होगी। ठीक है, उसके बाद गृह राज्य का नाम और जिस जन मतलब राज्य में आप रहते हैं उस स्टेट का नाम आपको फिल करना है। मोबाइल नंबर आपको यहाँ पर एंटर करना है, ईमेल अपना डाल देना है और सबसे इंपॉर्टेंट यहाँ पर आपको शैक्षिक योग्यता डालनी है। जैसे कि आप हाई स्कूल हैं तो यहाँ पर आपको अपने बोर्ड का नाम डालना है, तो यहाँ पर आपको क्या फिल करना है, यूपी बोर्ड। ठीक है, यहाँ पर उत्तीर्ण वर्ष जैसे आपने 2010 में उत्तीर्ण किया है तो 2010 उसका रोल नंबर यहाँ पर डालेंगे। पूर्णांक कितने का था, 600 500 जो भी था, प्राप्तांक कितना था, उसके बाद परसेंटेज कितना रहा है वो आप यहाँ पर एंटर करेंगे। ठीक वैसे आपको इंटरमीडिएट की भी ऐसी ही डिटेल फिल करनी है, स्नातक की भी यही डिटेल आपको फिलअप कर देनी है। उसके बाद फ्रेंड्स, उत्तर प्रदेश अधीनस्थ सेवा चयन आयोग लखनऊ द्वारा आयोजित पेट 2021, तो यहाँ पर आपको ध्यान रखना है पीईटी 2021 का जो एग्जाम हुआ था उसके हिसाब से आपको यहाँ पर स्कोर डालना है। जैसे कि उसका पंजीकरण संख्या आपको फिल करना है, वास्तविक स्कोर क्या था वो डालना है, परसेंटाइल स्कोर क्या था वो डालना है, साथ में अनुक्रमांक आपको यहाँ पर फिल कर देना है। उसके बाद नॉर्मलाइजेशन के बाद कितना स्कोर रहा था वो आपको फिल करना है। साथ में आपको और भी महत्वपूर्ण इन्फॉर्मेशन फिल करनी है, जैसे कि कंप्यूटर संचालन का डोयक या फिर नीलिट द्वारा प्राप्तांक मतलब सी ट्रिपल सी। ठीक है, आपको ध्यान रखना है ट्रिपल सी का यहाँ पर बात किया जा रहा है, और या फिर अगर ये नहीं है तो कंप्यूटर से रिलेटेड कोई भी ऐसा यहाँ पर जो सर्टिफिकेट है उसको आप यहाँ पर विवरण के रूप में यहाँ पर प्रस्तुत करेंगे। ठीक है, तो ये सारी चीज़ें आपको यहाँ पर फिल करनी है। उम्मीद है आपको ये आसानी से समझ में आ रहा होगा।
उसके बाद यहाँ पर आगे बात करें तो कंप्यूटर टंकन की गति की बात करें तो हिंदी भाषा में 25 वर्ड जो हैं, शब्द हैं, वो प्रति मिनट में टाइप होना चाहिए, जबकि अंग्रेजी में 30 शब्द प्रति मिनट मांगा गया है। अगर ऐसा है तो हाँ अथवा ना, तो यहाँ पर आपको यस ही भरना है। उसके बाद आपको स्थायी पता फिल कर देना है। उसके बाद अस्थायी पता यानी कि पत्र व्यवहार का पता, जैसे कि बहुत सारे स्टूडेंट हैं जो बाहर तैयारी करते हैं तो वहीं का पता डाल देते हैं, तो आप चाहें तो वहाँ का पता भी डाल सकते हैं, तो या फिर आप घर का भी पता डाल सकते हैं। बैंक ड्राफ्ट का विवरण, जैसे कि चालान जो इसका है वो ऑफलाइन ही जमा होगा बैंक में, और उसके जो ड्राफ्ट हैं उसका नंबर विवरण यहाँ पर आपको फिल कर देना है, ठीक है। उसके बाद आपको घोषणा पत्र दिया जा रहा है, इसको आप आसानी से पढ़ लेंगे, ठीक है। उसके बाद नीचे आपको क्या करना है, नीचे आपको डेट सबमिट कर देनी है, ठीक है। डेट दिया गया है तो ये डेट आपको फिल करना है, यहाँ पर किस डेट में आप अप्लाई कर रहे हैं। उसके बाद आपको सिग्नेचर यहाँ पे कर देना है, देन आपका फॉर्म पूरी तरीके से ये कंप्लीट हो जाता है। तो आई होप फ्रेंड्स आपको ये आसानी से समझ में आया होगा कि हम फॉर्म को फिलअप करेंगे कैसे, और साथ में अगर आपको कोई भी और इन्फॉर्मेशन चाहिए या फिर कोई भी अदर प्रॉब्लम हो रही है तो आप कमेंट सेक्शन में कमेंट करके उस इन्फॉर्मेशन को प्राप्त कर सकते हैं। फ्रेंड्स मिलते हैं अगले वीडियो में अगले टॉपिक के साथ। Thanks for the watching.